नमस्कार, मैं महेश कोहली BOLLYWOOD sangeet ke safar se। दोस्तों, आपसे एक अपील, एक रिक्वेस्ट, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचती रहे। रफ़ी साहब, हजारों गाने रफ़ी साहब ने गाए, सारे के सारे गाने नायाब, ना एक सुर इधर ना एक सुर उधर, ना रफ़ी साहब कभी बेसुरे लगे, ना कभी ताल से बाहर हुए। मगर एक गाना रफ़ी साहब को अपना ऐसा क्यों लगा कि उन्होंने बहुत बेकार गाया है, गलत गाया है? आपको भी हैरानी होगी दोस्तों। ये किस्सा शेयर किया था उषा तिमोथी जी ने। उषा तिमोथी जी वो प्लेबैक सिंगर है जिन्होंने ज्यादातर स्टेज शोज जो है रफ़ी साहब के साथ किए। सबसे, सबसे ज्यादा स्टेज शो अगर किसी फीमेल सिंगर ने किए रफ़ी साहब के साथ तो वो उषा तिमोथी जी हैं। उन्होंने ये किस्सा शेयर किया था। रफ़ी साहब को खाने का बड़ा शौक था, तो मुंबई से थोड़ा बाहर बिरयानी एक जगह पर अच्छी मिलती थी, जी हाँ, वो था तलोजा गांव। तो तलोजा गांव का यह किस्सा है। रफ़ी साहब और उषा तिमोथी जी कार में बैठे थे, बिरयानी उन्होंने मंगाई, कार में बैठ करके बिरयानी खा रहे थे। तो अचानक रफ़ी साहब ने रेडियो ऑन किया कार के अंदर, और जैसे ही रेडियो ऑन किया, ये इत्तेफाक था कि एकदम रेडियो में अनाउंस हुआ कि अब आप सुनिएगा mohd rafi साहब की आवाज में एक गाना। और जैसे ही वो गाना शुरू हुआ, रफ़ी साहब ने तुरंत रेडियो बंद कर दिया। उषा तिमोथी जी ने कहा, अरे साहब ये तो आपका गाना है, आपने बंद कैसे कर दिया? रफ़ी साहब ने कहा, नहीं नहीं, ये मैंने बहुत गंदा गाया है। तो उषा जी ने कहा, अरे ये गाना तो आपका है रफ़ी साहब। अरे मेरा गाना जरूर है पर मैंने बहुत गंदा गाया है। तो उषा तिमोथी ने कहा, अरे साहब इसको तो दुनिया सुन रही है। तो उन्होंने उषा तिमोथी को जवाब दिया, हाँ दुनिया सुन रही है मगर तुम मत सुनना, मैंने बहुत बेकार गाया है। अब उषा तिमोथी जी को भी हंसी आई। उषा तिमोथी जी का कहना यह रहा कि जब से रफ़ी साहब ने बोला कि यह गाना नहीं सुनना है, तो उसके बाद से लेकर आज तक उन्होंने ये गाना नहीं सुना। अब आपको मैं बताऊंगा ये गाना कौन सा है, आप खुद हैरत में पड़ जाएंगे। जी हाँ, ये गाना है रफ़ी साहब का, एक दिल के टुकड़े हजार हुए, कोई यहां गिरा कोई वहां गिरा। अब पता नहीं क्यों रफ़ी साहब को अपना ही गाया गाना ये पसंद नहीं था। रफ़ी साहब क्या कभी गलत गा सकते हैं, ये आप सोच सकते हैं। तो दोस्तों, ये फिल्म थी प्यार का जीत, जो 1948 में आई थी। हुस्नलाल भगत राम इसके म्यूजिक डायरेक्टर थे और लिखा था इसको कमर जलालाबादी ने। अब ये क्या कहें कि रफ़ी साहब को अपना ये गाना गाया पसंद नहीं था। वो कहते थे कि अच्छा नहीं गाया, समझ से परे, इतना प्यारे सुर लगाते हैं रफ़ी साहब, ना कभी बेसुर हुए ना बेताले हुए। तो आज का किस्सा यहीं तक, फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और किस्से के साथ। महेश कोहली को दीजिएगा इजाजत। Good bye, good luck and take care.